नंबर सिस्टम कनवर्शंग कम्प्यूंटर के यंदर चार तरह केlla नंबर सिश्टम है डिसल इंबर बाइनरी आकटल औरेक्सा डिसمر यह मशनव मॉट इश्टम का इंट्रक्षम पर नमे इंटरडक्ष्रम हूँ यह वीडियो के पहले वह वीडियो Chief में देखिये हैं तो मेसी के प्लेडिस्ट में देखिया तो यह आपको वीडियो मिल जाएगा अच्छा आव इसमें कण्वर्शन में देखिये कन्वर्शन येक सिस्टेमाटिक सी हम पढ़ेंगे तो पड़ा आसान conversion है यह देखिए एक order में पढ़ना है पहले हम यह ले लिए decimal to other number system तो कितने combination आएंगे तीन आएंगे decimal to other other number system other number system to decimal यह तो तीन combination आएंगे वो बात फिर binary ले लो binary to other number system इसमें यह combination घड़ जाता क्योंकि binary to decimal यहां पर आगिया है तो बचा के आप आक्टल to other combination तो इसमें यह किया आएगा क्योंकि आक्टल to binary तो इसमें आगिया आक्टल to decimal combination तो इसमें आगिया बस यह एक order में आप पस सीख लिए पहले देखो decimal to other number system देखते हैं decimal to binary कैसा जाएंगे देखिंगे decimal तो decimal क्या होता है binary क्या होता है hexadecimal क्या होता है तोड़ा यह वीडियो के पहले वीडियो आपको पढ़ना पड़ेगा नंबर सिस्टम है उस वीडियो का टैटिल है नंबर सिस्टम नंबर सिस्टम आपको पढ़ेंगे तो यह समझना आएगा अब इसमें देखते हैं यह binary नंबर है 125 बाइनरी नंबर है तो यह आकर हमें regular use करते सो नंबर है 125 अब इसमें यह binary में कैसा कनवर्ट करेंगे बैनरी में सिरिफ वो 1 0 छाथ है तो यह decimal में 1 to 9 digits रहते हैं 0 to 9 digits रहते हैं वो regular हम यूज करते सो लोग है लोग यूज करते सो language है human यह real life में यूज करता सो language है decimal यह computer का language है यह कंप्यूटर के अंदर कोई भी नंबर ऐसा रिप्रेजेंट होता है, उसके अंदर 01 डिजिट रहते हैं, उसके अंदर 01 डिजिट रहते हैं, तो 125 को तो 2C डिवाइड करो, तो 2C डिवाइड करने के बाद 262 जा, 262 जा यह कोईशंट 62, 262 जा 124 होता, बचा कितना, जो एक शार्टकट में याद रख सकते हैं, 2C डिवाइड करेंगे, तो रिमेंडर 0 तो आएगा, या 1 तो आएगा, उसके अलावा दूसरा नहीं आएगा, उसके डिजिट है, उबाइनरी के डिजिट से 01, अच्छा हम आभी 62 आया, कोईशंट को भी 2C डिवाइड करो, 231 जा, 62 चल गया, तो बचा कुछ नहीं है, 0 आया, तो भीर ये 31 को 2C डिवाइड करें, तो 2 15 जा, तो अब बचा 1, तो 15 को भीर डिवाइड करें, 7 जा, भीर बचा 1, ऐसा करते जाएंगे, लास्ट में 1, बचा 1 को 2C डिवाइड करें, तो जाएगा नहीं, तो यह रिमेंडर 1 है देखिए आए गया देखिए इदर तो यह नंबर देखे 125 यह नहीं बोलता है कि यह minimal लगा देंगे एक दिसर रहता है, decimal to any number system, एक ही procedure रहता है, देखिए, तो अभी इसमें क्या करना है, decimal to after, बस two के जगा येट लगा लिजए, टू के जगा येट लगा लिजए, एट से डिवैट करेंगे तो क्या आएगा बताईए, येट भी और येट के अंदर, रिमेंडर के आएंगे इदर, येट से अंदर जो रहेंगे, वो 0 to 7 आ सकते हैं, उससी बड़ा तो नहीं आगा, 7 सी बड़ा नहीं आएगा न, क्योंकि एट सी जब डिवैट कर रहे हैं, तो येट रिमेंडर में आने का चांस नहीं है, तो इसके लिए, तो इसके अंदर आक्टल माने कहा, 8, 0 to 7 डिजिट सा है, पहले जाके आपको नंबर सिस्टम का इंटरदक्शन पढ़ लिजा, आक्टल नंबर सिस्टम में कितने डिजिट अच्छा बस 2 के जगा हम लोग 8 सी डिवाइट कर लेंगे, 8 सी डिवाइट कर लेंगे, जो आएगा लास्ट में, ये हम लोग है, पस इसके जगा में फिर हम 16 सी, जो नंबर छोटा-छोटा भी लेके आप कर सकते हैं, देखिए ये आंसर है, इधर सी ले लिजिए इसको, त तो इसके अंदर क्या-कimage डिवाइट है, तो आक्टाल के अंदर 0-7 कोई भी डिजिट आ सकता है, ये आच्टाल का बेस हो, 88 सी डिवाइट कर रहे हैं, तो हैव ऐग्जा डिसिमल है, अभी हÈग्जा डिसिमल में slopes करना है, दीकि है ऐग्जा डिसिमल में 16 सी करना परता है, क्या ये माने 10, हमें जो decimal में 10 जो बढ़ते हैं उन बाते हो अग कि बढ़ते हैं, इस को बराबर है ये ये बी सी डी, इष तक जाते हैं कि यफ 15 हमें decimal में जो 15 लिखते हैं फ के बाद उनके district खतम हो जाते हैं यह खतम हो जाने के बाद by नाईन के बाद जैसा भिर शुरू होते हैं डीजिट रिपीट होते हैं वैसा यह bir है एक्साडिसिमल में उनको f के बाद रिपीट होते हैं f के इनको बनागा बस 2 के जगा यह इट कर दिया 16 16, 16, 16, का यह आएगा, देखो मगर 13 नहीं है, हेक्जाडिसिमल में 13 आने का मतलब क्या है, 13 का मतलब D है, तो आंसर में देखो 4 लिए, इसके जगा में 13 लेना है, 13 के जगा में D लेना है, तो हिसाब के लिजे यह आके 10 हुआ, तो 11 क्या होगा, B होगा, 12 क्या होगा, C होगा, 13 क्या होगा, D होगा, ऐसा 13 के जगा D लिना, 13 बोले तो यह तो 2 digit की बात होगी, 2 digit आगे, यह की digit आना है, D यह की digit आएगा बस, जाके introduction आप पढ़ियेगा तो नंबर सिस्टम का आप खुछ समझ में था, अब यह 3 में क्या है, 3 एक दिसा है, binary में convert करना था जब decimal को, तो 2s divide करें, जब आक्टल में convert करना था, यह 8 सी करें, जब hexadecimal में करना था, जब 16 सी करें, बस एक दिसा रता है, अब देखेंगे next to to vice versa, कि decimal को हम दूसरे number सिस्टम को चलिए, आप दूसरे number सिस्टम से decimal को आएंगे, दूसरे number सिस्टम से decimal को कैसा आते हैं, बड़ा easy रता है, देखिए अब यह binary दे दिया गया है, अब इस binary number को हमें decimal में convert करना है, यह एक देख लिए, binary to decimal यह combination देख लें, दो भाग है, पहले हम उपर क्या किये थे हैं, हमें decimal to binary को है थे, आप binary to decimal जाना है, अचा, यह two दिया गए, देखिए, यह पूरा मिला के कितना number है, देखिए, यह पूरा है ना, इसका first digit का है, इधर, left सी ले रहा है left, one, हैं ले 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 लना, one, हैं one ले लने के बाद, यह पूरे count करो, कितने हैं कि digit है, वह निचे base छोड़ दो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, डिजिट से ना, यह पूरे आठ, डिजिट है, उसमें सी एक घटा के, into two power seven, यह तो, two, two, common रहे गा, उसका base है, वो, उपर में seven दर लिजे, फिर plus करना, plus करके next digit के है, zero, zero ले लो, into two power six, यह power को एक घटाते आओ, plus, next digit ले लो, one, one ले लिए two power, अब यह घटाते आओ, five, तो next के आएगा, one into two power, उसे power सी एक, फिर plus, plus, यह plus आएगा, zero into two power three, फिर plus, यह one आए, one into two power two, प्लस, ऐसा करते है, पात में उनको two power seven के कितना आएगा, 128 into one, 128, यह तो zero हो जाएगा, यह two power five कितना आएगा, 32 into one, 32 आएगा, यह इनी का, यह है, उसके पाद उसका expansion है, उसके बाद यह पुरा add करेंगे, तो 181 आएगा, इसका base आके 10 होगा, यह decimal है, यह binary is decimal में convert, तो हो गया, बस यह base जो दिक रहा है, two, two के जगा, आप eight ले लिजे, आप आक्टाल से decimal चल जाओगे, बस यहां तीन-तीन number ले लिए हैं, देखो यह की number नहीं, तीन number, यह एक ही line में हो गया, बिर दूसरा number लेके वो करेंगे, 27 है, यह आक्टाल में दिया आगया है, base दिये तो आप वो समझ में आता, आक्टाल में दिया हुआ number को एक्जा में करना, यह decimal में करना, तो पहले इसमें first digit क्या है, two, two करने के बाद, into eight आएगा, यहां उसे जैसा two आया था, इसे eight आएगा, power में क्या आएगा number of digits minus one, इसके number of digits कितने है, दो डिजिट है, दो उसमें सी एक निकाल तो one आएगा, plus, फिर यह seven लालो, seven into eight power zero, डिजिटां खतम होगे न, तो यहां one आया, तो यह घटेगा न, zero आएगा न, सबको भी last digit का power zero चाहेगा, अब यह देखो, यह eight power zero के हाँ, one आएगा, one into seven, seven आया, तो यह eight power one, 80 आएगा, यह two आएगा, यह two आएगा, यह two आएट करे तो 23, आक्टल में 27 जो दीक रहा है, आपको 27 को decimal में convert करें तो 23, थोड़ा छोटा आएगा, इसमें digit आएगा यादा है न, तो उसके बाद आई सही बागी के भी कर लिया है, तो उसके बाद the conversion from, the convert from hexadecimal to decimal, 16 का जगा आएगा, 16 का, two into 16 power one, eight into 16 power zero 40, देखो यहां f आया न, f को तो हमें multiplication कर सकते हैं, two दाल ले न, into 16 तो power one, यह तो 16 रहेगा कामन, f के जगा 15 आता देखिया, यह के जगा 10, वो हिजाब कर लिजे, 15 into six power zero, देखो यह, a का value होगा 10, b का value होगा 11, वो digits हैं उनके, hexadecimal में हम जो 10, 9 के बाद हमारे digit खतम हो जाते हैं, बट उनको 9 के बाद भी digit रहते हैं, तो 9 के बाद, a, b, c, d, e, f, बाद में खतम हो जाते हैं, 15 बोलके पढ़ते हैं, उसके बाद भी 1, 0, start होता, 1, 0, जहां start होता, हमें 1, 0, क्या बोलते हैं, 10 बोलते हैं, उन्हों 1, 0, 16 पढ़ते हैं, क्योंकि 15 तक उनको digit है, यह आएगा, बस 16 लगाते हैं, बी का वैल्यू कहा है, यह का 10 होगा, बी का 11 होगा, 11 इंटो 16 पढ़ते हैं, इसके नमबर आप digit में से एक घटाना, उसके बाद हर पावर में एक-एक घटाते जाना हैं, देखेंगे, यह एक देशा प्रुसिजर है इसके बाद में इंटो टू तो कामन हैगा, टू पढ़र, टू पढ़र यह कितना लेंगे? यह यह वन तो यहाँ से आया सो है, यह टू तो कामन है, सुबको लेना है, इंटो 2, यह टू पढ़र कितना आए? इसमें number आप ीजिट कितने हैगा, यह एक दिजिट है, उसमें से एक निक एक निका आएगा बस यह देखिए एक देसे है पूरे डिसीमल टो आदर नंबर सिस्टम आदर नंबर सिस्टम टू डिसीमल पस यह है यह समझ मैं आ है तो आपको सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स को शेर कीजिए आपको नोट्स के साथ मैं दे रहा हूं मेरे वीडियोस पूरे देन क्यों देनी देनी मैं थेटें आपको तूरे पूरें धन यह तूरेंग कीजिएília